Hi everyone and welcome back in my YouTube channel Chempariksha. आज हम पढ़ेंगे रिडक्शन रिएक्शंस। तो रिडक्शन रिएक्शन में हम देखेंगे, हम करवाएंगे रिडक्शन aldehyde और कीटोन का इनटू अल्कोहल्स, क्योंकि हम जानते हैं aldehyde and ketones on reduction gives alcohols, यानी कि aldehyde जब भी उसका रिडक्शन कराते हैं तो वो देता है हमेशा वन डिग्री अल्कोहल, और in case of ketone it gives two degree alcohol. तो यहाँ पर भी हमें वही रिडक्शन करवाना है अल्कोहल्स का और इसे बनाना है हमें अल्कोहल, ठीक है। तो aldehyde का रिडक्शन करेंगे सबसे पहले, वही लेंगे हम फिर से एसिटल्डिहाइड लेंगे सी एच ओ। इसमें अगर हमें रिडक्शन कराना है तो हमें क्या ऐड करना पड़ेगा इसमें, हम इसमें ऐड करेंगे L I L H four. बहुत सारे रिड्यूसिंग एजेंट्स हमने ब-, पढ़े हुए हैं तो उनमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, बट बेसिकली हम यूज़ करते हैं L I L H four, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या कराएगा, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा। तो ये वाला कार्बन और ये वाला ऑक्सीजन आप मार्क कर लीजिए, इन दोनों में एक एक हाइड्रोजन ये प्रोवाइड कराएगा और ये बन जाएगा C H three C H. अब टोटल कितना हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, और यहाँ पर क्या आएगा, ओ एच हो जाएगा। तो ये बन गया वन डिग्री अल्कोहल। ओके, अब ये देखेंगे केस अब कीटोन के लिए। ये तो था हमारा एसिटल्डिहाइड, ठीक है, एसिटल्डिहाइड। अब यही केस हम देखेंगे कीटोन के लिए भी। तो C H three C C H three, यहाँ पे डबल बॉन्ड लेंगे और ये क्या है, एसीटोन, ठीक है, एसीटोन, और इसका भी रिडक्शन कराएंगे L I L H four की प्रेजेंस में, ठीक है। L I L H four ये क्या करेगा, फिर से दो, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा, कहाँ वाली पोजीशन में, एक कार्बन और एक ऑक्सीजन वाली पोजीशन में, एक इधर और एक इधर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर लग जाएगा हाइड्रोजन तो ये अब बन जाएगा सी एच और ये बन जाएगा अब ओ एच, यहाँ पर C H three as it is. तो ये क्या बन गया, टू डिग्री अल्कोहल। तो हमेशा याद रखना ये बात, जब भी अल्डिहाइड्स का रिडक्शन होगा तो वो हमेशा वन डिग्री अल्कोहल देंगे, क्योंकि वो हमेशा साइड में होते हैं। और अगर बात करें एसीटोन की तो उनका हमेशा टू डिग्री अल्कोहल ही बनेगा। तो ये बात थी। देखेंगे रिडक्शन टू पिनाकोल्स। तो पिनाकोल्स क्या होते हैं, ये हम कैसे रिड्यूस करके पिनाकोल्स बनाते हैं ये आप समझेंगे। सबसे पहले पिनाकोल्स होते क्या हैं ये देख लेते हैं। ओल्स आ रहा है इसमें तो इसका मतलब ये क्या होते हैं, अल्कोहल्स होते हैं, ठीक है, अल्कोहल्स होते हैं। तो इनका स्ट्रक्चर क्या होता है ये भी देख लेते हैं। इनका स्ट्रक्चर देखिए यहाँ पर, ये रहा C H three C C H three, यहाँ पर टू और थ्री पोजीशन में सी एच थ्री ग्रुप रहते हैं और टू और थ्री ही पोजीशन में यहाँ पर ओ एच रहते हैं, ओके, तो ये कौन सी पोजीशन है, टू और थ्री, वन टू थ्री फोर। तो ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन के साथ O H O H attach होते हैं, तो ये इसी को हम बोलते हैं पिनाकोल्स। और इसका नाम क्या होता है, नाम होता है इसका टू कॉमा थ्री। पहले हम साइड चेन की बात करेंगे, two comma three dimethyl butane, butane में टू और थ्री पोजीशन में क्या है, डाईओल है, ठीक है। तो ये हो जाता है इसका नाम पिनाकोल का, I U P A C two comma three dimethyl butane two comma three diol. तो ये हो गया हमारे पास पिनाकोल का स्ट्रक्चर। तो ये आप याद रखिएगा, पिनाकोल्स क्या होते हैं, पूरे इसमें होते हैं, मेन जो होते हैं चार कार्बन होते हैं इसमें, चार कार्बन में टू और थ्री पोजीशन में क्या होता है, ओ एच ग्रुप अटैच होते हैं, और ओ एच के साथ साथ साइड चेन में टू और थ्री पोजीशन में ही हमारे पास दो मिथाइल ग्रुप अटैच होते हैं, इसी को हम कहते हैं पिनाकोल्स। तो हम पिनाकोल्स कैसे बनाते हैं अब ये देखते हैं। हम पिनाकोल्स बनाने के लिए लेते हैं एसीटोन के दो मोल्स, ठीक है, एसीटोन के दो मोल्स लेते हैं, तब हमारे पास क्या बन जाता है, पिनाकोल बन जाता है। देखते हैं कैसे बनाते हैं हम इसे। ये है हमारे पास C H three C double bond O single bond C H three. अब सेम इसी तरह हम लेंगे एक और molecule C H three C H three. तो हमने लिया है एसीटोन के दो मोल्स, ठीक है, दो मोल्स लिए हमने यहाँ पे इसके, और इसका हम रिडक्शन करवाएंगे। तो ऐसी रिडक्शन जहाँ पे दो दो मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व होते हैं, इसे बायोमोलिक्यूलर रिडक्शंस भी कहते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम करवाते हैं रिडक्शन। रिडक्शन करवाना है यानी कि हम कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ नहीं करेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ सर्टेन चीज़ें जो है ध्यान में रखनी पड़ती हैं, तो इसके लिए पर्टिकुलर होती है। यहाँ पर हम यूज़ करते हैं मैग्नीशियम अमलगम, मैग्नीशियम अमलगम, ठीक है, मैग्नीशियम का अमलगम यूज़ करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, मैग्नीशियम अमलगम का मतलब हुआ Mg के साथ साथ हम यूज़ करते हैं मरकरी भी, Mg और Hg। अमलगम का मतलब ही होता है मरकरी, ठीक है। तो मैग्नीशियम अमलगम या फिर Mg Hg लेते हैं और इसके साथ साथ हम डालते हैं इसमें वाटर, जिससे क्या हो जाता है, रिडक्शन हो जाता है, दो हाइड्रोजन ये प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या होता है यहाँ पर, ध्यान से देखिए, जैसे ये दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा तो यहाँ पर होता क्या है, बेसिकली ये वाला बॉन्ड जो है टूट जाएगा, ये वाला और ये वाला, दोनों ही बॉन्ड टूट जाएंगे, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, सॉरी ये वाला नेगेटिव और ये जो कार्बन्स हैं ये दोनों जाएंगे पॉजिटिव, ठीक है। अब ये जो नेगेटिव नेगेटिव हो जाते हैं, ये क्या करते हैं, नेगेटिव वाली पोजीशन में तो हमारे पास हाइड्रोजन आ जाते हैं, है ना, और फिर इन दोनों कार्बन का जो है बॉन्ड कम हो जाएगा, और जैसे ही इन दोनों का बॉन्ड कम हो जाता है तो ये आपस में बॉन्ड बना लेंगे।
तो ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा अब, और यहाँ पर क्या होना जाएगा, जो हमने हाइड्रोजन प्रोवाइड कराया है, और ये क्या करेंगे, आपस में बॉन्ड बना लेंगे, और यहाँ पर भी ओ एच, और ये सी एच थ्री जो थे एज इट इज़ हम यहाँ पे लिख देंगे C H three C H three. तो टू और थ्री पोजीशन में है हमारे पास ओ एच ओ एच और C H three C H three. तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये हमारे पास बन चुका है two comma three dimethyl butane, या फिर इसे टू कॉमा थ्री डायोल जो है इसे हम कहते हैं पिनाकोल्स। ठीक है, तो ये इस तरह से बन जाता है। तो पिनाकोल्स बनाने का इजी ढंग है ना, हम दो एसीटोन लेंगे, दो एसीटोन का हम रिडक्शन कराएंगे विद मैग्नीशियम अमलगम या फिर एम जी एच जी के साथ विद हम हाइड्रो एच टू ओ भी प्रोवाइड कराएंगे, और इससे क्या होगा, ये लोग हमें क्या देंगे, हाइड्रोजन देंगे, और हाइड्रोजन देते ही ये बॉन्ड्स टूट जाएंगे और ऑक्सीजन जो है हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा और यहाँ पर ये एक दूसरे के साथ बॉन्ड बना लेंगे। तो यही होता है रिडक्शन पिनाकोल्स बनाने के लिए, किस तरह से एसीटोन जो है रिडक्शन करता है। ओके, अब हम देखेंगे next which is Clemmensen's reduction. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिडक्शन है, वैसे तो ये हर जगह पूछी जाती है क्लेम्सेन्स रिडक्शन, बहुत ज़्यादा मेन है, इसे ध्यान से पढ़िएगा। क्लेम्सेन्स रिडक्शन में क्या रहता है, ये दोनों के लिए भी होती है, aldehyde as well as ketone दोनों के लिए होती है ये। तो इसमें होता क्या है, देखते हैं, C H three C H O. अब यहाँ पर हम यहाँ पे यूज़ क्या करते हैं, यहाँ पर हम यूज़ करते हैं जिंक अमलगम। वहाँ हमने मैग्नीशियम अमलगम यूज़ किया था जब हम पिनाकोल बना रहे थे। यहाँ क्लेम्सेन्स में जिंक अमलगम सुना होगा आपने, जिंक अमलगम, तो हम जिंक अमलगम यूज़ करते हैं और इसका जिंक अमलगम यानी कि जेड एन और एच जी का यूज़ करेंगे। और यहाँ पर हम क्या डाल देते हैं, H C L, H C L यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर हो जाएगा रिडक्शन। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, रिडक्शन जो होता है यहाँ पर कंप्लीट रिडक्शन होता है। तो यहाँ पर ये जो कंप्लीट ऑक्सीजन है इसे हम निकाल देते हैं, तो ये चार हाइड्रोजन यहाँ पे प्रोवाइड होंगे हमें और ये बन जाएगा। अब देखिए ध्यान से, ये जो सी एच थ्री है ये एज इट इज़ तो रहेगा ही, मगर यहाँ पर क्या होता है, C double bond O single bond H है, पहले ऐसे था है ना। तो ये जो ऑक्सीजन है अब ये पूरा चला जाएगा और इसके जगह क्या आ जाते हैं, हाइड्रोजन्स आ जाते हैं बॉन्ड फुलफिल करने के लिए, और यही होता है complete reduction with zinc amalgam. तो ये बन गया हमारे पास ईथेन, और जो बच गया है वो था वाटर, क्योंकि दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन जो है, क्योंकि हमने चार मोल दिए थे, दो, दो हमने यूज़ किए हैं ऑक्सीजन को रिप्लेस करने के लिए, और उनमें से तो दो बच गए, उसने ऑक्सीजन के साथ वाटर बना लिया, तो ये बन गया हमारे पास वाटर। समझ में आ गई क्लेम्सेन्स रिडक्शन। अब यही केस हम देखेंगे अल्डिहाइड्स, अब हम देखेंगे ketones के लिए। तो ketones में एसीटोन हम लेंगे, C H three C double bond O, यहाँ पर सी एच थ्री, ये क्या है हमारे पास एसीटोन।
क्लेमसन्स रिडक्शन में हम यूज़ करते हैं जिंक अमलगम यानी कि zinc H G with H C L, जहाँ पर हमें ये चार हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा और यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन है इसकी जगह कौन आएगा, हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो ये क्या बन जाएगा अब C H three C H two, अब ये दो हाइड्रोजन इसमें प्रोवाइड कराएगा और ये बन जाएगा सी एच थ्री और दो यहाँ पर दो हाइड्रोजन वाटर के साथ एच टू ओ बना के बाहर हो जाएंगे। सो इतना था क्लेमजन्स रिडक्शन, ठीक है। तीन कार्बन है ये, तो ये बन गया प्रोपेन, है ना, प्रोपेन हो जाएगा इसका नाम। ये थी क्लेमजन्स रिडक्शन। यहाँ पे आपको बस ये याद रखना है कि क्लेमजन्स रिडक्शन और जो हमारे पास हमने पिनाकोल बनाया वहाँ पे मैग्नीशियम अमलगम हमने यूज़ किया और यहाँ पे जिंक अमलगम हमने यूज़ किया है। तो इस रिएक्शन में होता है क्या है वो भी पढ़ लेते हैं। In this reaction aldehyde and ketone undergo complete reduction होता है यहाँ पे, तभी जो ऑक्सीजन होता है उसको पूरी तरह से बाहर निकाला जाता है। Complete reduction in presence of zinc amalgam और zinc mercury H C L to give corresponding alkane. तो जब भी हमारे पास, अ, ऑक्सीजन रहेगा और हमें इसे एल्केन बनाना है तो एल्केन बनाने के लिए हम कौन सी रिडक्शन यूज़ करेंगे, क्लेमजन्स रिडक्शन, जिससे कि क्या हो जाता है कंप्लीट एल्केन बन के तैयार हो जाता है और यही हम यूज़ करेंगे अगर हमें कभी भी बनाना हो एल्केन्स। नेक्स्ट रिडक्शन है Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, ठीक है। तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन जो है क्या होता है, इसमें भी हम दोनों के लिए यूज़ करते हैं, aldehyde और ketones दोनों के लिए होती है रिएक्शन भी। तो aldehyde में हम क्या डालते हैं यहाँ पर ध्यान से देखिए, C H three C C H O, यहाँ पर हम डबल बॉन्ड ओ शो करेंगे। इसमें वुल्फ किश्नर रिडक्शन में हम यूज़ करते हैं हाइड्राजीन, ठीक है। हाइड्राजीन हमने बहुत बार बनाया था, यहाँ पे भी वही केस रहेगा कि यहाँ पर aldehyde के साथ हम हाइड्राजीन डाल देंगे, यानी कि N H two single bond N H two, इसी को हम बोलते हैं हाइड्राजीन, हाइड्राजीन, ठीक है, हाइड्राजीन। और हाइड्राजीन डालते ही यहाँ पर क्या होता है, याद कीजिएगा कि हम जब भी हाइड्राजीन डालते हैं तो ये क्या करता है, अपना एक एच टू और एक ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा देता है और वाटर मॉलिक्यूल निकाल लेता है। एलिमिनेशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल होता है यहाँ पे, है ना। हमने किया था aldehyde कीटोन दोनों के लिए किया था हमने। तो यहाँ पर हाइड्रोजन डालते ही यहाँ पे क्या हो जाता है, वाटर निकल जाता है। ओके, वाटर के निकलते ही अब जो प्रोडक्ट बन गया है उसे लिख लेते हैं C H three C H double bond N N H two, ठीक है। जब भी ऐसा आता है तो ये क्या बन जाता है, हाइड्राजोन, है ना, हाइड्राजोन बन गया। अब ये जो रिएक्शन है यहाँ पर रुकती नहीं है, इसके बाद एक और इसमें स्टेप होता है, वो होता है इसमें हम डाल देते हैं इसके बाद alcoholic K O H plus glycol, alcoholic K O H plus glycol दोनों ही डालते हैं। और याद रखिएगा इस बात को, जब भी हम अल्कोहलिक के ओ एच और ग्लाइकोल डालते हैं तो एन टू का एन टू का रिमूवल हो जाता है। तो जहाँ पर भी नाइट्रोजन गैस होगी वो निकल जाएगी और इस रिडक्शन की हेल्प से क्या होगा, जो हमारे पास हाइड्रोजोन था उसमें से भी एन टू गैस दिख रही है आपको, ये एरिया एन टू पार्ट ये निकल जाएगा और बच जाएगा जो वो होगा C S three C H, ठीक है। अब तो ये निकल चुका है, तो अब बचे हुए दो बॉन्ड्स ये दोनों हाइड्रोजन के साथ बनाएगा तो ये बन जाएगा अब C H three C H three, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास ईथेन। तो यहाँ पर भी ये क्या हो गया, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस हो गया, आप ऐसे समझ सकते हैं। और यहाँ पर एन टू जो होता है निकल गया जाता है कम्प्लीटली, क्योंकि यहाँ पे जब एन टू निकल जाएगा तो बच जाएंगे जो भी बॉन्ड्स वो जुड़ के क्या बना रहे हैं, एल्केन बना रहे हैं। तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन से भी हम एल्केन्स बना सकते हैं अगर हमारे पास aldehyde और कीटोन है, ठीक है। आप कीटोन के केस भी करते हैं। तो ketones के केस में क्या होता है, यहाँ पर जो कीटोन होते हैं वो फिर से ये रिएक्ट करते हैं हाइड्रोजीन से। यहाँ पर भी सेम रहेगा hydrazine, N H two single bond N H two क्या होता है, हाइड्रोजीन होता है, इससे रिएक्ट करता है हाइड्रोजीन से और ये वाटर मॉलिक्यूल को निकाल देता है। जब भी कीटोन से हाइड्रोजीन, कीटोन या aldehyde से हाइड्रोजीन रिएक्ट करता है तो हमेशा ही वाटर निकल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे वाटर निकल जाएगा तो हम बचा हुआ चीज़ जो है हमारे पास बचे हुए प्रोडक्ट है वो हम यहाँ पे लिख लेंगे। ये बन जाएगा अब सी डबल बॉन्ड एन और ये हो जाएगा अब एन एच टू, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, हाइड्राजोन, हाइड्राजोन। और जिसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में क्या डालते हैं, वुल्फ किश्नर रिडक्शन जब भी होगा तो यहाँ पर वुल्फ किश्नर रिडक्शन में याद रखिएगा क्या डालते हैं हम, के ओ एच, वो भी कौन सा, अल्कोहलिक, ठीक है, अल्कोहलिक डालते हैं, अल्कोहलिक के ओ एच और ग्लाइकोल डालते हैं, ठीक है। इथाइलिन ग्लाइकोल भी लिखा हुआ आ सकता है। तो यानी कि ग्लाइकोल तो जो होता है हमारे पास दो कार्बन और उसके साथ साथ क्या होता है, ओ एच होता है, इसी को हम बोलते हैं ग्लाइकोल, ठीक है। इथाइलिन ग्लाइकोल बोले या फिर सिर्फ ग्लाइकोल बोले तो आपको समझना है वहाँ पे। तो ग्लाइकोल बोला है और अल्कोहलिक के ओ एच, जब भी ये साथ में आते हैं तो ये क्या करते हैं, हमेशा एन टू ग्रुप को निकाल देते हैं। तो एन टू ग्रुप को निकालने के बाद अब क्या बन जाएगा, ये C S three C एच थ्री, अब ये हो जाएगा सी एच टू, यानी कि नॉर्मल चेन बन गई है ना, और ये नॉर्मल चेन बन गई प्रोपेन, तो ये प्रोपेन बन जाता है और इसके साथ साथ एन टू गैस निकल के बाहर हो जाती है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो ये होती है वुल्फ किश्नर रिएक्शन। इसको तब हम देख लेते हैं इसकी theory. In this reaction aldehyde और ketone are made to react with hydrazine to give hydrazone. तो हमने पहले रिएक्शन करवाया था हाइड्राजीन से, जिससे क्या हुआ, हाइड्राजीन, हाइड्राजीन को रिएक्ट कराने से हमें हाइड्राजोन मिला। फिर हाइड्राजोन का हमने किससे रिएक्शन करवाया, अल्कोहलिक के ओ एच और ग्लाइकोल से। So hydrazone is then treated with a mixture of K O H and glycol to give corresponding alkane. तो यहाँ पर भी हमें एल्केन मिल जाता है अगर हम aldehyde और कीटोन को रिएक्ट करवाते हैं हाइड्राजीन से, और उसके बाद हाइड्राजोन बनने के बाद के ओ एच और ग्लाइकोल डालते ही हमें क्या मिल जाता है, एल्केन मिल जाता है। तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन से भी हम एल्केन बना सकते हैं और क्लेमेंसन रिडक्शन से भी। ओके, अब हम देखेंगे next reduction which reduction with H I red phosphorus, यानी कि एच आई और रेड फॉस्फोरस की प्रेजेंस में हम यहाँ पर रिडक्शन करवाएंगे। तो रेड फॉस्फोरस यानी कि पी फोर इसका फॉर्मूला होता है, पी फोर इसका फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर जो aldehyde और कीटोन है ये केस दोनों के लिए ही है, ठीक है। aldehyde और कीटोन दोनों के लिए ये केस होता है। तो पहले aldehyde से स्टार्ट करते हैं। aldehyde के केस में क्या होता है, C H three C H O plus हम यहाँ पे डाल देंगे एच आई, एच आई और फॉस्फोरस दे देंगे हम, रेड फॉस्फोरस, ठीक है। रेड फॉस्फोरस यहाँ पे डालते हैं तो क्या हो जाता है, देखिए ये जी वाला बॉन्ड होता है ये टूट जाता है, ठीक है। और यहाँ पर हम प्रोवाइड कराते हैं पूरे चार, रिडक्शन है ना, तो यहाँ पे हम चार एच आई प्रोवाइड कराते हैं। तो ये जो चार एच होते हैं ये जाते हैं, और चारों के चार नहीं जाते, सिर्फ दो जाते हैं एच के पास, ठीक है। एच के पास जाते हैं सिर्फ दो, और दो जो होते हैं देखिए यहाँ पे क्या होता है, C H three C H, जो ऑक्सीजन की जगह जिन दोनों ने लिया है वो यहाँ पर सी एच थ्री हो जाएंगे। अब एक एच पहले से था इसमें, ओके, इतना समझ में आ गया आपको। फिर क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर जो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन बच गए और एक, एक ऑक्सीजन बच गया, वो क्या बनाएगा, वाटर मॉलिक्यूल बनाता है। अब यहाँ पर आई भी बच गया, आई कितने बच गए, चार बच गए, तो आई जो होते हैं दो आई टू के फॉर्म में बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एल्केन भी बन जाता है, वाटर भी बनता है और आई टू भी निकल जाती है। सेम चीज़ जो होगी एसीटोन के लिए भी रहेगी, C H three C double bond O C H three. यहाँ पर भी हम रिडक्शन करवाएंगे चार मोल एच आई से, और ये भी होगा रेड फॉस्फोरस, रेड फॉस्फोरस के बिना नहीं होगा, ठीक है। तो रेड फॉस्फोरस डालना नहीं भूलना है। ये जो दो हाइड्रोजन हैं वो जाएंगे ऑक्सीजन की जगह, और बचे हुए दो जो जाएंगे वो बनाएंगे बॉन्ड विद ऑक्सीजन, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल बना के निकल जाएंगे, ठीक है। अब ये जो ऑक्सीजन यहाँ पे पहले था, अब इसकी जगह कौन आ जाएंगे, दो हाइड्रोजन, तो इसे हम दो हाइड्रोजन यानी कि अब टोटल हो जाएंगे यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री।
तो दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन के साथ हमेशा बनाएंगे वाटर। अब बच गए चार आई, यानी कि वो टू आई टू के फॉर्म में निकल जाएंगे, यानी कि ये निकल जाता है अपनी आई टू के फॉर्म में, स्टेबल फॉर्म में निकल जाता है। और इसी को हम कहते हैं reduction with H I plus red phosphorus. तो इनकी प्रेजेंस में क्या हो जाता है, रिडक्शन हो जाता है और ये दे देते हैं कोरस्पॉन्डिंग एल्केन्स। तो यहाँ पर तीन मेथड्स हमने पढ़ लिए जिससे हमने एल्केन बनाया। एक तो है क्लेंजेंस रिडक्शन, वुल्फ किश्नर रिडक्शन और रिडक्शन विद एच आई और रेड फॉस्फोरस, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि ऐसे रिडक्शंस के नाम बताइए जिससे आप डायरेक्टली क्या बना सकते हैं एल्केन, तो मेजर आप हमेशा क्लेम्सेंस लिखेंगे, क्लेम्सेंस रिडक्शन। और आपसे पूछा जाता है तो आप लिखेंगे उसमें Wolff Kishner reduction, reduction with H I and red phosphorus. ये तो आपको लिखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और ये लिखने के बाद क्या हो जाएगा, आपका जो आंसर है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही करेंगे, बाकी देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। ओके, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। अगर आप चाहते हैं कि ये चैनल है और ज़्यादा स्प्रेड हो तो आप इसे शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। कमेंट कीजिएगा कैसा लगा आपको वीडियो, और कोई डाउट है तब भी आप मुझे कमेंट कीजिएगा। और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को ताकि आपको मेरी जो नोटिफिकेशन है हमेशा मिलती रहे। तो आप इसके लिए बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।